Guys, so welcome to all of you in this YouTube channel. स्वागत है आप सभी का आपके इस चैनल में। एंड uh, आज से जानते हैं कि आज डेट आपका हो चुका है छब्बीस अक्टूबर और spot admission पे जो हम लोग काम कर रहे हैं तो spot admission के काम वाले पीरियड में फिर से uh, जो आज का जो सीरीज है इसमें पटना साइंस कॉलेज की आज बारी है। और चूँकि uh, चल रहा है जो प्रोसेस एक एक करके प्रोसेस हो रहा है और इसके रिगार्डिंग चूँकि आज पटना साइंस कॉलेज में spot admission का प्रोसेस है तो कई सारे पेपर में इन्फॉर्मेशन तो आ चुके हैं, लाइक आपका दैनिक जागरण एंड इधर आपका हिंदुस्तान, इधर आपका प्रभात खबर, तो सब पेपर में इन्फॉर्मेशन आ चुका है। तो क्या सारा इन्फॉर्मेशन का डिस्कस है, क्या कुछ मेन पॉइंट पेपर में बताया गया है, तो चलिए मेन पॉइंट पेपर का डिस्कस करते हैं जिसमें पूरा इन्फॉर्मेशन कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है उसको हम आपके साथ शेयर करते हैं। सो गाइज पूरे इन्फॉर्मेशन को चलिए दिखाते हैं आपको, बट चैनल पे आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना क्योंकि आपको अप टू डेट यहाँ से मिलते रहेगा और आपको किसी भी प्रकार का फर्दर प्रॉब्लम नहीं होगा। तो आपको जो भी फिर, फिर भी प्रॉब्लम हो जाता है तो आप उसे कमेंट सेक्शन में कमेंट्स के थ्रू आप हमें बता सकते हैं कि क्या सर आपको प्रॉब्लम हो जाता है, या फिर आप हमारे telegram के फैसिलिटी से जुड़ सकते हैं। telegram फैसिलिटी बहुत ही आसान है, आप telegram पे खाली सर्च कीजिए bykeyofsuccess, या एक public group है और इसमें आपको वहाँ आपको तुरंत मिल जाएगा। यानी अगर आपको telegram पे जाकर के खाली सर्च कीजिए bykeyofsuccess, then आपको यह हमारा जो चैनल है telegram channel आपको मिल जाएगा। इसके बाद आप उससे जुड़ जाइए, वहाँ बहुत सारे अपडेट आ रहे हैं और वो अपडेट आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल से होंगे। साथ में हम लोग कई सारे बैकअप पे भी काम करें कि अगर patna university में अगर आपका एडमिशन किसी कारणवश रह जाता है तो आपके लिए कुछ बैकअप लेके चलना है। और बैकअप में कई सारे यूनिवर्सिटीज़ की मैं चर्चा भी कर चुका हूँ ये कर करके, जिसमें भागलपुर यूनिवर्सिटी की चर्चा कर चुका हूँ, मगध यूनिवर्सिटी की चर्चा कर चुका हूँ, Patliputra University की चर्चा कर चुका हूँ, PU की चर्चा कर चुका हूँ, कल वी के एस यू की चर्चा कर चुका हूँ और फिर आज मैं नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी यानी एन आई नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी की मैं चर्चा करूँगा अभी के इस छोटे से मतलब कि सारे इन्फॉर्मेशन देने के बाद छोटा सा इन्फॉर्मेशन में। तो चलिए पहले आपको पेपर का कटिंग दिखाते हैं। तो अगर सबसे पहले शुरुआत करूँ तो हिंदुस्तान का पेपर है और इसमें देखिए क्लियरली यहाँ पे मेंशन किया गया है जिस बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। और यहाँ आप देख सकते हैं इसमें दिखाया गया है कि PU में Spot राउंड आज से, और ये आपका छब्बीस दस दो हज़ार इक्कीस का है, हिंदुस्तान का है कटिंग है, जिसमें दिखाया जा रहा है कि पटना विश्वविद्यालय में बची हुई सीटों पर Spot राउंड के तहत नामांकन की प्रक्रिया मंगलवार से शुरू हो जाएगी। और अभी विश्वविद्यालय में करीब सात सौ सीटें बची हुई है, सात सौ इक्यावन सीट है, सात सौ इक्यानवे सीटें हैं और जिसमें सबसे पहले नामांकन की प्रक्रिया साइंस कॉलेज में शुरू होगी। और छात्रों को इसके लिए टाइम है, मैं बार बार बता रहा हूँ कि कोई भी हमारे व्यूवर्स या कोई भी जो भी साइंस कॉलेज में विजिट करना चाहते हैं या जो भी अदर कॉलेज में विजिट करना चाहते हैं तो जो टाइम दिया गया है उस पर जरूर पहुँचे, क्योंकि काउंसलिंग स्लिप आपको उसी टाइम में जमा करना है। तो छात्रों को दस बजे से लेकर दोपहर के साढ़े बारह बजे तक अपना उपस्थिति दर्ज करानी होगी और जो छात्र समय पर उपस्थित नहीं होंगे उनका मेधा सूची, यानी जो छात्र समय पर उपस्थित होंगे, यहाँ देखिए क्लियर बताया गया जो छात्र समय पर उपस्थित होंगे उन्हीं के लिए मेधा सूची बनेगा और मेधा सूची अपलोड मतलब मेधा सूची जारी कर दिया जाएगा आपके एक बज के तीस मिनट में। सब पेपर में ये कटिंग आया है, सब पेपर में इन्फॉर्मेशन आया है। देखिए यहाँ पे इन्फॉर्मेशन आपको है, आ, आपका जो इन्फॉर्मेशन है वह देखिए दैनिक जागरण से, जिसमें देखिए इसमें भी बताया जा रहा है कि आज साइंस कॉलेज में Spot राउंड में होगा नामांकन। सेम बात है कि खाली सीटों पर नामांकन के लिए जो तैयारियां की गई है वो तैयारियों का शुभारंभ आज से यानी छब्बीस अक्टूबर को पटना साइंस कॉलेज से शुरुआत की जा रही है Spot admission का। और आवेदन में जो टाइमिंग है वो आपको ख्याल रखना है कि दस बजे से लेकर बारह बजे तक काउंटर पर जमा करना है, यानी जब आप जब आप जाइएगा कॉलेज विजिट कीजिएगा तो आपको काउंटर पर काउंसलिंग स्लिप जमा करना है। वहाँ पर इसके लिए स्पेशल काउंटर बनाया जाएगा। एंड I think कि पटना साइंस कॉलेज में काउंटर नंबर दो इसके लिए बनाया जाए, चूँकि काउंटर नंबर तीन है स्कॉलरशिप का सेक्शन और या फिर चार पे आपको बनाया जा सकता है, चूँकि चार पे डाटा ऑपरेटर रहते हैं। पटना साइंस कॉलेज में काउंटर नंबर चार पे जो कंप्यूटर के डाटा ऑपरेटर हैं, जो पूरे ऑफिस के डाटा को मेंटेन करते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक का, वो सर चार नंबर पर रहते हैं। तो मे बी अगर दो नंबर पर जमा हो तो ठीक, नहीं तो चार नंबर पर आपका जमा हो जाएगा। फिर भी आप वहाँ जाके एक बार कंफर्म कर लीजिएगा और फिर प्रॉब्लम होगा तो फिर आप हमें कमेंट्स में कमेंट्स बताइएगा। फिर telegram से हमें जुड़ करके फटाक से telegram से मैसेज कीजिएगा, चूँकि मैं तो पटना साइंस कॉलेज का ही स्टूडेंट हूँ। तो फिर अगर आपको इन फ्यूचर कोई प्रॉब्लम होता है तो बताइएगा। और इसमें बता दें कि इसके बाद कॉलेज इसके लिए दोपहर डेढ़ बजे, यानी जो भी स्टूडेंट काउंसलिंग स्लिप जमा करेंगे तो काउंसलिंग स्लिप के अकॉर्डिंग और उनके कैटेगरी, जो भी कैटेगरी का जो प्रोसेस है, कैटेगरी परसेंटेज जिसके आधार पर मैंने आपको बताया था, तो इसके आधार पर एक फाइनल मेरिट लिस्ट एक बज के तीस मिनट में प्रिपेयर कर लिया जाएगा। और उस मेरिट लिस्ट में लगभग सब स्टूडेंट का नाम रहेगा। मान लीजिए कि अगर पाँच सौ स्टूडेंट पहुंचते हैं तो पाँच सौ स्टूडेंट्स का नाम रहेगा, लेकिन सीरियलिंग बाई रहेगा। मान लीजिए कि ऊपर से आ रहा है और सीट साठ बच्चे आते आते ही खत्म हो गए, तो फिर नीचे वाले जो रिमेनिंग बच्चे रह जाएंगे फिर वे लौट कर अपने घर को जाएंगे, फिर वे बैकअप पे काम करेंगे, जो कि मैं अभी जस्ट फिर से चर्चा कर रहा हूँ। तो इसके बाद आपकी नामांकन की प्रक्रिया पूरी कर ली जाती है। इस तरीके से आसान सा प्रोसेस है आज का। और जो प्रोसेस है उसमें आपको मेन बात यही ध्यान रखना है कि टू the time पहुँचना है। देखिए ये जो पेपर का न्यूज़ है यह आपका प्रभात खबर का है और हर जगह इसी के बारे में रिपोर्ट आया है। और मैं जो रिपोर्ट था मैं आपको बार बार दिखा रहा हूँ। इसमें देखिए मेन बात है, सब जगह कुछ ना कुछ नया है कि जब आपका मेरिट लिस्ट एक बज के तीस मिनट तक बनता है, इसके बाद आपका एक एक करके नाम पुकारा जाता है। मैं आपको बार बार बताया था कि जो लिस्ट है वो लिस्ट कहीं आपको चिपकाया नहीं जाएगा, लेकिन लिस्ट में आपको चिपकाने का प्रोसेस उसमें नहीं रहेगा। उसमें क्या रहेगा कि वो जो लिस्ट उनके पास बन के आएगा वो लिस्ट उनके हाथ में रहेगा, जो एडमिशन के प्रोसेस को कंप्लीट कराएंगे। और इसके बाद मैंने बताया कि जो भी जितने स्टूडेंट पहुंचेंगे सबका जो भी काउंसलिंग स्लिप जमा करेंगे सबका नाम उस लिस्ट में रहेगा। और एक से स्टार्ट करेंगे तो फिर एक वाले को नाम बुलाएंगे, दो वाले, तीन वाले, चार वाले, और मान लीजिए कि सौ जाते जाते ही सीट सारा खत्म हो गया तो फिर सौ के बाद वाले बच्चे घर को जाएंगे। ये सिर्फ ये साधारण सी प्रक्रिया है इस पूरे spot admission प्रोसेस में। तो ये तो बात हो गई अपनी जो साइंस कॉलेज में spot admission है उसके बारे में। और जो एक चर्चा है जिसमें हम लोग बैकअप के बारे में डिस्कस करें, तो आज बैकअप के लिए एक और ऑफर आपके पास आया है नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी से। तो अगर आप दूर को रहते हैं और अगर आप चाहते हैं कि आपका सेशन गैप भी नहीं जाए, then you can try Nalanda Open University N O U, जिसमें पंद्रह नवंबर तक आप करा सकेंगे नामांकन। यानी नालंदा विश्वविद्यालय ने नामांकन की तिथि को फिर से बढ़ा दी है, कई बार बढ़ा चुके हैं और अब आखिरी डेट पंद्रह नवंबर तक है। तो ये आपके लिए सबसे गुड अपॉर्चुनिटीज है। मान लीजिए कि अभी तक अगर आपका एडमिशन किसी कारण से नहीं हो पाया था तो फिर आपका एडमिशन होने में प्रॉब्लम नहीं होगा, चूँकि नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी इसके लिए आपको चांस दे रही है। देखिए यहाँ पर भी बताया गया है कि एन ओ यू में अब पंद्रह तक होगा नामांकन, जिसमें देखिए चर्चा किया जा रहा है कि नालंदा खुला विश्वविद्यालय में दो हज़ार इक्कीस बाईस से चल रही ऑनलाइन ऑफलाइन ऑनलाइन और ऑफलाइन जो दोनों प्रक्रिया है, नामांकन की तारीख को पंद्रह नवंबर दो हज़ार इक्कीस तक विस्तारित की जा चुकी है। आप ऑफलाइन भी नामांकन की तारीख यानी आप ऑफलाइन भी नामांकन ले सकते हैं। इसका जो हेड ऑफिस है, मान लीजिए कि जिस भी रीजन में आप आते हैं वहाँ पे भी इसका ऑफिस होगा, नहीं तो फिर इसका हेड ऑफिस पटना के बिस्कोमान भवन में है। और इसमें देखिए बताया जा रहा है कि तारीख पंद्रह नवंबर दो हज़ार इक्कीस तक विस्तारित कर दी गई है। और कुलपति कुलपति प्रोफेसर के सी सिन्हा की अध्यक्षता में आयोजित परीक्षा समिति की बैठक में सर्वसम्मति से सोमवार को यह निर्णय लिया गया। बता दें कि जो प्रोफेसर के सी सिन्हा सर हैं वो अभी कुलपति जो जो चांसलर हैं, जो वाइस चांसलर है, अभी दो दो यूनिवर्सिटी को ये रन कर रहे हैं, तो इनके अंडर में ही रन हो रहा है। तो यह भी एक अच्छा जो फैसिलिटीज़ जो सारे यानी जो जो सिस्टम है एन जो नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी का, उसको भी चुस्त दुरुस्त करने में लगे हुए हैं। चूँकि मैंने कल के वीडियो में बताया था कि भी के एस यू के भी ये वाइस चांसलर हैं और नालंदा ओपन यूनिवर्सिटी के भी हैं, तो ये अपने अपने मेहनत से इसको पूरे संवारने में लगे हुए हैं। तो आपके लिए अगर मान लीजिए अगर आपका सेशन गैप होने का खतरा है तो फिर आप उसे गैप नहीं जाने दीजिएगा, बल्कि और भी जो यहाँ पे जो भी मैंने आपके लिए बैकअप यूनिवर्सिटीज़ लगातार मैं बार बार आपको अपडेट दे रहा हूँ, आप उसमें ट्राई कर सकते हैं। सो गाइज ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट थे रिगार्डिंग आपके spot admission प्रोसेस, आपके बैकअप के रिगार्डिंग। तो ये सारे इन्फॉर्मेशन आशा करते हैं सारा इन्फॉर्मेशन आपके लिए काम लायक होगा और आपको इससे जरूर बेनिफिट मिलेगा। तो इस वीडियो को एंड करते हैं, बट वीडियो वीडियो एंड करने से पहले फिर से रिक्वेस्ट कि प्लीज़ अगर आपके पास भी कुछ कुछ इस प्रकार का इन्फॉर्मेशन आता है या फिर कुछ नोटिस आते हैं तो प्लीज़ आप हमारे telegram channel पर शेयर कीजिए, ताकि फिर से हम उसे दूसरे स्टूडेंट्स के लिए शेयर कर सकें या फिर आप भी किसी दूसरे के लिए हेल्पफुल बन सकते हैं। सो गाइज इस वीडियो को एंड करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बेहद।